कि आप लोग का स्वागत करती हूं इस ऑनलाइन यूटूब वीडियो टिटोरियल में जहां आप सीखते हैं एकाउंट विथ टैली प्राइम इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी जी एस्टी नंबर लेने पे क्या क्या करना होता इसे पिछली वीडियो में मैं आपको बत लेते हैं तो कौन सी ऐसी बाते हैं जो आपको हमेशा ध्यान में रखनी होती है इसके लिए जी एस्टी नंबर लेने के बाद चार काम करना होता है, अगर आप GST नंबर लेते हैं, तो सबसे पहले हर एड्रेस पे GST नंबर डालने होंगे, नहीं डालने पे खोजबीन होती है, जो सरकारी ओफिस के जो ओफिसर्स वगरा होते हैं, वो आपकी GST की कभी कबाल जाच बैठा देते हैं, और उस GST पे से स्टाप नहीं किया, GST आपका उसी तरह पड़ा हुआ, तो उसे आप किस तरह से आपने GST लिया और आपने उस GST नंबर पे कोई अड्रेस नहीं डाला, तो वो डालने होंगे, अगर आप वो अड्रेस नहीं डालते हैं, तो आपको 50,000 तक का जुर्माना भी भरना होता ह GST फाइल पे, GST नंबर सबसे important work होता है, बैंक के लिए, अगर आपने GST नंबर ले रखा है, और उसके लिए आप work कर रहे हैं किसी बिजनेस पे, तो आपको GST में bank account का जो नंबर होता है, वो add करना होता है, जो भी details होती है, वो add करने होते हैं, वो भी 45 दिन के अंदर अं अपने office में, या फिर आपने कोई company खोल रखी है, उसमें GST नंबर add कर दिया, और उस company पे work करते जा रहे हैं, उसके लिए आपको कोई बात नहीं है, लेकिन आपको 45 दिन के अंदर अंदर जो आपका GST नंबर है, उससे आपको bank से contract करना होगा, otherwise, अगर आप अपने business में increasing decreasing कर रहे हैं, अगर जादा आपका GST होगा, तो वो आपका return फाइल जो करेगा, वो bank खुद वो खुद कलक्लेट करेगा, अगर आपने GST नंबर में bank details add नहीं कर रखा है, तो bank को दिक्कत होगी आपके transactions की entry देखने में, तो आपको वो भी 45 दिन के अंदर अंदर GST नंबर मे जो भी bank की details होगी, bank account की वो सारे आप add करते हैं, तिसरा है business start करते वक्त आपके पास पहले से जो stock होता है, जो मालने जी कि आपके पास धेर सारा माल है और आप business start करने जा रहे हैं, तो वो तो आपने माल purchase किया था, ये थोरी न था कि आप उसी माल से business start करेंगे, business खोलने के बाद माल purchase होता है, तो जो आपके पास पहले से जो माल रखा हुआ होता है आपके घर पे, आप उस stock को भी use कर सकते हैं, बशर पे, उस stock का जो input आप लेंगे, बट उस stock की जो paper bill होगा, वो आपके पास होना जरूरी होता है, अगर paper bill नहीं है, तो आप उस stock को use नहीं कर सकते अगर आपके पास पुरानी स्टॉक की पेपर बिल है तो आप उसे GST में फाइल करके उस पुराने स्टॉक को आप अपने बिजनेस में यूज कर सकते हैं अगर आप GST नंबर ले लिए हैं और रेजिस्ट्रेशन भी करवा लिए हैं और आप उसके उपर कोई वर्क नहीं करते हैं तो भी आपको नील रेटेट GST रिटर्न की फाइल भरली जरूरी होती है अगर नहीं भरते हैं तो छो मन्त के बाद वैसे भी आपका रेजिस्ट्रेशन कैंसल कर दिया जाता है और अगर आप registration करवा लेते हैं वापिस से registration GST registration आपको करवाने होंगे और आप registration GST की करवा ले रखें और आप उस पर कोई work नहीं कर रहे हैं या फिर बैठे में तो आपको सोच रहें कि जब हम कोई work ही नहीं कर रहे हैं तो हम GST return क्यों भरें आपको नील रेटेड की GST return भरनी जरूरी है फ्रेंज इस वीडियो में आपने सीखा GST के चार इंपोटेंट पार्ट की किस तरह से हम GST में address फिल करें किस तरह से GST नंबर लेते वक्त हम बैंक अकाउंट एड़ करवा हैं आप GST में registration लेने के बाद भी GST नंबर लेने के बाद भी कोई company में वर्क नहीं कर रहे हैं कोई वर्क आप बिजनेस नहीं कर रहे हैं तो भी आपको GST return की फाइल मन्थ वाइज नील डेटेड की फिल करनी ही होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप अपने दोस्तों के साथ share कीजिए हमारी चैनल को like कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको हमारे complete course की वीडियो चाहिए तो आप आई-पी-टी एक्सले स्कूल की mobile app डाउनलोड करें और वहां से आपको मिलता है complete टैली प्राइम की basic to advance वीडियो तो mobile app की लिंक नीचे description box में दी गई हुई है वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मन पसंद की course वीडियो पर्चेज कर सकते हैं मन पसंद की course जी हां वहां पर आपको मिलता है complete BVA की course, excel with microprogramming की course, advanced excel with formulae की course, course, a one-to-one light class जिसे के आप कैसे contact करें तो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक यू